नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मनविंदर और मेरे चैनल MBSpeaks पे आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है। आ, छोटे लाल के लिए आज का दिन बेहद मनहूस रहा क्योंकि उसका छः साल का बेटा उसी के घर के सामने बने बोरवेल में गिर गया। पूरे परिवार में इस समय कोहराम मचा हुआ है, रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आ, छोटे लाल से ही गलती हो गई। उसने बोरवेल को आ, अनकवर्ड रहने दिया और बच्चा खेलते खेलते उसमें जाके गिर गया। ये तो गनीमत समझिए कि उसके साथ में जो बच्चे थे उन लोगों ने, उन बच्चों ने परिवार में बता दिया। आ, मैं सारी खबर आपसे शेयर करती हूँ। आगरा में दरअसल आज सुबह घर के सामने खेल रहा शिवा, छः साल का शिवा, सौ फीट गहरे बोरवेल में गिर गया। उसके साथ जो बच्चे खेल रहे थे उन्होंने इसकी जानकारी परिवार को दी और इस समय पुलिस के साथ साथ आर्मी भी आ, रेस्क्यू के लिए पहुंची हुई है। आ, जो पुलिस है वो सुबह से ही मौके पे थी, लेकिन आर्मी भी पहुंच चुकी है। इसके अलावा गाजियाबाद से एन डी आर एफ की टीम भी वहां पहुंची हुई है। आर्मी के जवानों ने बोरवेल में ऑक्सीजन, कैमरा और वॉइस माइक डाला हुआ है। बच्चे से बात करने की कोशिश भी की जा रही है। बच्चा होश में है, उसका वीडियो भी जारी किया गया है। बोरवेल के बगल में गड्ढा खोदा जा रहा था और आर्मी के मुताबिक इस आ, बच्चा नब्बे से पचानवे फीट नीचे फंसा हुआ है और उसकी सांस चल रही है। आ, मैं आपको बता दूं कि ये मामला निबोहरा के धरियाई गांव का है, जहां छोटे लाल का बेटा शिवा आज सुबह छह बजे करीब घर के बाहर खेल रहा था। इसी दौरान अचानक वो खेलते खेलते घर के सामने बने बोरवेल के गड्ढे में गिर गया। उसके साथ जो अन्य बच्चे खेल रहे थे उन्होंने दौड़ करके ये उसके परिवार में सारी बात बताई और कुछ ही देर में पूरे गांव के लोग वहां इकट्ठा हो गए और एस पी ग्रामीण अशोक वेंकट भी मौके पे पहुंच गए। पुलिस की सारी टीमें वहां पहुंच गई और लोगों को वहां से बोरवेल से दूर हटाया गया क्योंकि पूरे गांव के लोग वहां पहुंच चुके थे। और बहुत देर तक परिजनों ने खुद भी बहुत प्रयास करा, लेकिन आगरा में मौजूद आर्मी पैरा ब्रिगेड से मदद ली गई। टीम मौके पे पहुंच गई है, दो एम्बुलेंस और जे सी बी वहां है, डॉक्टर्स की टीम मौके पे है, एक मजिस्ट्रेट मौके पे है और बच्चे को ऑक्सीजन पहुंचाई जा रही है अंदर तक। और परिजनों ने डोरी में छोटा पत्थर बांधकर गड्ढे में डाला और शिवा से बात करने का प्रयास किया। शिवा ने डोरी खींची तो उनको लगा कि बच्चा अंदर जीवित है। उसी के बाद रेस्क्यू ऑपरेशन जो है जोरों पे चल रहा है। इधर परिवार में रोना पीटना मचा हुआ है। मैं आपको बता दूं कि स्वास्थ्य विभाग की टीम ने गड्ढे में भोजन का सामान भी ड्रॉप किया है, ऑक्सीजन वहां पे ड्रॉप की जा रही है। पुलिस मौके पे भीड़ को हटाने की कोशिश में जुटी हुई है। आप देख सकते हैं कि कितनी भीड़ है यहाँ और गड्ढे को खोद करके बच्चे को बिल्कुल कंफर्टेबली निकालने के लिए, सकुशल निकालने के लिए एक्सपर्ट की टीमें देखिए अपने काम में लगी हुई हैं। और लेकिन कोई भी अभी इस बारे में पूरी जानकारी देने की स्थिति में नहीं है। आ, ये भी हो सकता है कि इस काम में आ, दो दिन का समय भी लग जाए, क्योंकि बच्चा अभी अंदर जीवित है और उसके जीवित होने के परिमाण प्रमाण जो है मिल रहे हैं। और सबसे इसमें जो दुखद बात ये है कि इस बोरवेल से पाइप निकाल के छोटे लाल के परिवार ने दूसरे बोरवेल में पाइप डाल दिया, लेकिन लापरवाही ये की कि इस बोरवेल को बंद नहीं किया गया और अब वो इसका मलाल अपने मन में, अपने दिमाग में आ, कर रहे हैं कि बोरवेल अगर बंद कर दिया होता तो ये इतना बड़ा हादसा नहीं होता। आ, आर्मी इस समय मौके पे अपना काम कर रही है, आप देख सकते हैं। और इस बारे में जो भी अपडेट होगा मैं आपसे शेयर करती रहूँगी। और सभी लोग दुआ कर रहे हैं कि शिवा सकुशल बाहर आ जाए। आप लोग भी दुआ कीजिए कि शिवा अपने माता पिता के पास सकुशल लौट आए। और दुआओं में बहुत असर होता है, इसलिए मैं कह रही हूँ कि आप दुआ ज़रूर कीजिए उसके लिए। आ, और कोई अपडेट मिलता है तो मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।